नहीं, चलो जाओ, तुमको नहीं समझाना होगा हमको, जाओ यहाँ से, है ना। ऐसे ही बोल देते, तुमको फायदा नहीं है तुमको। इस प्रकार से बोल के डांट कर भगा देते थे भगवान को, है ना। तब कहते थे कि तुम कुछ नहीं जानते हो, तुम जाओ यहाँ से, अपना कार्य करो, हमारे भाग्य में जो लिखा है वह होकर ही रहेगा, तुमसे कुछ नहीं। भगवान ने बात ही बात में कह दिया कि महाराज मुझे लगता है कि आपको एक बार पितामह भीष्म से पूछ, महाराज मुझे लगता है कि आपको एक बार पितामह भीष्म से पूछ लेना चाहिए क्या उचित है क्या अनुचित है, क्योंकि सबके बाद तो वह तत्व के ज्ञाता है ना, सबसे बड़ा तत्व के ज्ञाता भी कौन है? पिता। महाराज आपको अब इस संसार में एक ही व्यक्ति समझा सकता है, एक ही व्यक्ति मना सकता है, वह है गंगा पुत्र भीष्म। अतः आपको उनसे ही पूछ लेना। और कृष्ण की हार्दिक इच्छा थी कि पितामह भीष्म उपदेश प्रदान, क्योंकि गंगा पुत्र भीष्म कैसे विख्यात ना, अखंड ब्रह्मचर्य व्रत का जिसने पालन किया, ऐसा महापुरुष यदि भक्ति का उपदेश देंगे संसार के लोग इसे स्वीकार करेंगे, संदेह नहीं। क्योंकि देखिए संसार के लोग क्या करते हैं, हमने गीता में भी सुना, जो प्रमुख लोग हैं उनकी बातों को स्वीकारते हैं, है ना। आप अपने समाज में भी देखिएगा, जो बड़े व्यक्ति हैं उनकी बात को क्या करते हैं संसार के लोग स्वीकारते हैं। तो इसलिए भगवान युधिष्ठिर महाराज के शोक को दूर भी नहीं होना देना चाह रहे थे कि यह पितामह भीष्म से एक बार सुन ले, है ना। जानते थे कि यदि महान पुरुष अगर भक्ति का उपदेश देंगे तो निश्चित संसार के व्यक्ति उसे निश्चित मानेंगे। अतः वो क्या किए, बोले कि चलो भाई तुम आप जो है सो आप पितामह भीष्म से ही सुन लीजिए, वही सबसे बढ़िया है, आखिर वह सबसे बड़े तत्व के। कृष्ण ने कहा महाराज कुरुवंश का सूर्य अस्त होने वाला है, कुरुवंश का सूर्य अब अस्त होने वाला है, अस्त होने ही जा रहा है। इसके पहले कि वह अस्त हो जाए, आप जाओ और जाकर संसार के सभी धर्मों के प्रति ज्ञान ग्रहण करो, है ना। समस्त धर्मों के प्रति आप जो है क्या करिए, ज्ञान ग्रहण, क्योंकि इससे अच्छा उपाय और हो ही नहीं सकता। आप जाइए और ज्ञान ग्रहण जो है पितामह भीष्म के पास जाके।
क्योंकि वह संसार के समस्त धर्म। युधिष्ठिर ने कहा हाँ, यह बड़ा अच्छा प्रस्ताव। युधिष्ठिर महाराज कुछ भी हो कृष्ण के प्रति प्रेम से भरे रहते थे, उनके ऐश्वर्य को कभी कभी ध्यान नहीं रखते, तो ये बोल देते थे तुम जाओ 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 यहाँ से जाओ। तो जब ये बात भगवान ने कहा कि पितामह भीष्म तो इस संसार के अब सबसे बड़े ज्ञानी हैं, धर्म धुरंधर हैं, वो जो कहेंगे वही वह सही कहेंगे और धर्म सम्मत बात कहेंगे, आप उनकी बात को मान सकते हैं ना। युधिष्ठिर महाराज कहते हैं जी हाँ, मान कर सकते। देखिए भगवान यहाँ पर सजेशन दे रहे हैं, जी आप मान सकते हैं ना, ये नहीं कहते मानिए, नहीं कह रहे हैं, मान सकते हैं ना। सजेशन देना एक अच्छी बात है। हम लोग जब किसी को भक्ति में लावे उन्हें ये सजेशन देवे, अब कर सकते हैं ना। हम पूछते हैं कि आप कितने बजे उठते हैं सर? रोज मैं 7 AM को उठती हूँ या उठता हूँ। आप 6:30 को उठ सकते हैं ना प्रभु? हाँ प्रभु जी, 30 मिनट बिफोर तो मैं उठ ही सकता हूँ। ठीक है, आप 6:30 बजे उठ जाओ और हमारे साथ जप करने में जुड़ जाओ। साधारणतः यही कहता हूँ। और फिर जब मैं जानता हूँ कि जब वह 6:30 बजे जुड़ेगा, जब आप जैसे भक्तों का संग उसे मिलेगा, तो वह व्यक्ति दूसरे दिन रह ही नहीं पाएगा, वह व्यक्ति 6 बजे आने लगेगा। होता है कि नहीं? अक्सर यही हुआ है कि नहीं आप लोगों के साथ, बताइए। हाँ प्रभु जी, पहले हम लोग बहुत अच्छे व्यक्ति थे, हाँ खूब कॉलेज जाते थे, खूब मस्ती करते थे, खेलते थे, कूदते थे, मूवी देखते थे, थिएटर जाते थे, कभी सिगरेट है ना, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला खेल कर लेते थे। फिर आप जैसा एक भयंकर भक्त हमारे जीवन में आया, जिसने हमारे साथ छल किया और हमें ये चैंटिंग बैग दे दिया, एक माला करो। प्रभु जी अभी तो हमें बिना माला कर रह ही नहीं पाते, बहुत बड़ा धोखेबाजी किया है आपने हमारे साथ। हाँ <laughs> यही होता है ना, भक्त लोग छल कर। तो यार कोई बात नहीं है, ये छल भी अच्छा ही है, है कि नहीं? अच्छा है कि खराब है बताइए? तो छला गया आपको, हम सबको यही कहा गया होगा ना। आप लोगों को क्या कहा गया? 16 माला करो। मुझे तो निर्मोही प्रभु खाली माला दे दिए महाप्रभु की, ठीक है प्रभु जी ये ले जाइए आप जप करिएगा। नहीं बोले एक माला, दो माला, चार माला। आप लोगों को क्या कहा गया था? एक माला करने, दो माला करने हैं? इसी प्रकार ठगे जाते हैं सब लोग। मुझे याद है एक व्यक्ति में शांत, इनका क्या नाम है, आबिश प्रभु, मैंने देखा उस डायरेक्टली 6 राउंड शुरू की। बड़ा अद्भुत है और अभी तक वो कर ही रहे हैं लगातार। तो ये पूर्व की स्वीकृति के वजह से होते हैं। जबकि आप उनके पूर्व के लाइफ को देखें तो बड़ा वो बताते हैं कि प्रभु जी बड़ा बड़ा खराब था हमारा।
लेकिन प्राय जो कॉलेज में होते हैं अथवा इधर उधर होते हैं, माला दो माला की कहा जाता है, माला दो माला, तो फिर वह धीरे धीरे व्यक्ति जो है 16 माला से कम कर ही नहीं पाता है, होता ही नहीं उनसे 16 माला कम। तो सजेशन देना चाहिए। आप भी जब किसी को प्रीचिंग करें ना, फोर्स मत करिए, उनको बोलिए सजेशन दीजिए। अच्छा आप क्या करते हैं, 5 मिनट समय नहीं मिलता है, 5 मिनट समय तो निकाल सकते हैं ना, श्रीमद् भगवद गीता का एक श्लोक तो पढ़ सकते हैं ना आप डेली। फिर जब वह श्लोक पढ़ने लगे, पढ़ रहे हैं प्रभु जी, हाँ, अच्छा प्रभु जी आप GitaClass ज्वाइन कर सकते हैं क्या? तो प्रभु जी लेते हैं 6:30 बजे। 6:30 बजे, 6:30 बजे तो यार मैं रास्ते में होता हूँ। प्रभु जी आप हेडफोन लगा के कर सकते? हाँ ये तो अच्छा बात है, ये आइडिया अच्छा है तुम्हारा, ठीक है मैं हेडफोन लगा लूँगा। धीरे धीरे वह हेडफोन लगा के GitaClass को रास्ते में सुनेगा। फिर कुछ दिन के बाद प्रभु जी आप जपा सेशन ज्वाइन करिए ना मॉर्निंग में, अरे कितना होता है, कितने भक्त लोग आते हैं, 5 से 7 देखिए 6 राउंड जप करता है, आप 2 माला करिए बैठ के हमारे साथ, ठीक है मैं कर, तो आएंगे फिर 2 राउंड 2 राउंड 4 राउंड 6 राउंड, इस प्रकार करते। बस समय खाली सजेशन देना है और प्रेम से देना है, बस स्वीकारेंगे करेंगे। हमने कल ही बताया ना कि अगर हमारा भाव है प्रचार करने, हमारी इच्छा है तो हमें मदद करेंगे, है कि नहीं? अब देखिए हमारी इच्छा थी कि हम लोग भाई अभी लॉकडाउन लग गया है पिछले साल ही, तो हमने सोचा कि अब तो ऑफलाइन प्रीचिंग हो नहीं पा रहा, तुम लोग ऑनलाइन प्रीचिंग शुरू करें। तो शुरुआत में देखिए हमारे पूर्व वीडियो आप देखिए किस प्रकार के है, है ना, ना माइक अच्छा है, ना आवाज़ अच्छी आती है, पूरा आवाज़ चें चूँ ची ची पूरा आवाज़ होता है। और आज भगवान की कृपा से देखिए एकदम स्पष्ट आप सुन पा रहे होंगे, पूरी हाई टेक्नोलॉजी के साथ हम लोग आज प्रीचिंग कर पा रहे हैं। तो ये भगवान व्यवस्था कर दी, हमने कुछ नहीं किया, ये भगवान व्यवस्था कर दी है। और थोड़ा बहुत जो प्रॉब्लम हो रहा है ना, वो भी कुछ दिन में सॉल्व हो जाएगा। ये व्यवस्था कौन की है? कृष्ण की है, हमने कुछ नहीं किया। कृष्ण की कृपा से ये सब कुछ ऑटोमेटिक होते जा रहा है। तो भगवान कृपा करते हैं। जब आप भगवान की प्रीचिंग करना चाहते हैं, भगवान के उपदेश को देना चाहते हैं। एक बात मुझे श्रील प्रभुपाद की हमेशा याद आती है, एक भक्त ने मुझे बताया था, जब मैं एक बार जुहू मंदिर गया था, तो वह उड़ीसा से थे और उसके बाद हमारी दोबारा मुलाकात कभी नहीं हुई। उन्होंने मुझे बताया, प्रभु जी जानते हैं ये श्रील प्रभुपाद का ऑफिस है। उन्होंने ऊपर दिखा ऐसे करके, वो प्रभु आप इधर से एंट्री करेंगे ना और ऊपर वो लगा रहता है लाउड स्पीकर, बस उसी के नीचे उधर दिखाया कि ये जिधर हम लोग पाँव वगैरह वो धोने के लिए जाते हैं प्राय, बस उसी के ऊपर राइट साइड में ऊपर में बोला कि श्रील प्रभुपाद के ऑफिस है। बोले यस प्रभु जी। बोले प्रभुपाद एक दिन यहाँ पे बैठे हुए थे और इनको मुझे याद नहीं आ रहा है, किसी भक्त को उन्होंने बोला, सडनली वह बुक डिस्ट्रीब्यूट करके आए और श्रील प्रभुपाद उनको बोले, I was there and he told me that you have to go down now, है ना, अब तुम्हें पृथ्वी लोक पे, पृथ्वी पर जाना है। I told him that I don't want to go there, there is no good people. हमने उनको बोला, ये नहीं क्लियर कर रहे हैं किनको बोला। I told him that I will not go there, there is no good people, I don't want to go there. But he told me, मैं आशा करता हूँ बहुत साधारण सी समझ सकते हैं। तो वह भक्त मुझे बोलते हैं कि but he told me that you just go down, you just go there and write down the books, then after I will do all the arrangement. और आप देख सकते हैं श्रील प्रभुपाद, और उन्होंने बुक्स लिखा और भगवान ने सारी व्यवस्था कर दी। आज श्रीमद् भगवद गीता यथारूप इस पूरे संसार में बिकने वाला सबसे अधिक संख्या में बिकने वाला बुक हो। प्रायः विश्व के सारे लैंग्वेजेस में इसका ट्रांसलेशन, सारे लैंग्वेजेस में, ऐसे ऐसे लैंग्वेजेस में जिनका आपने नाम भी नहीं सुना होगा। अद्भुत है ना, ये भगवान की कृपा से हो जाती। अब ये अलग बात है कि श्रील प्रभुपाद तो भगवान के पार्षद हैं, हमें याद है, हमें याद नहीं है, लेकिन भगवान ने कुछ किया है। आप भक्ति में हैं और अगर आप थोड़ा सा प्रयास करेंगे प्रीचिंग के लिए, थोड़ा सा उपदेश, मतलब आप थोड़ा सा प्रचार करने का प्रयास करेंगे, गारंटेड है। श्रील प्रभुपाद भी एक बात कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति प्रयास करेगा तो भगवान उसको सफलता जरूर देंगे। कोई भी कार्य में आप प्रयास करेंगे तो सफलता मिलेगी, अगर भगवान के कार्य में करेंगे तो सफलता नहीं मिलेगी, ये तो हो ही नहीं सकता। ले लो कहीं पर, ऑफकोर्स होगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। बस हमारी, आप सोचिए अगर नहीं हो रहा है तो हमारी वह तीव्र इच्छा नहीं हो रही है, अगर तीव्र इच्छा हो गई तो भगवान तो जरूर मदद, कोई रोक ही नहीं सकता है आपको, कोई नहीं रोक सकता है। बस प्रयास करना, थोड़ा सा प्रयास करिए, भगवान की कृपा से आप बहुत सुंदर तरीके से। और प्रचार तो खैर करना ही चाहिए, प्रचार ही करना चाहिए। और आप करेंगे तो करेंगे क्या, दूसरा चीज़ है क्या करने लायक है? इसलिए प्रचार करिए, है ना, ये बहुत ज़रूरी है प्रचार करने का, भगवान के नाम का, गुण का, लीला का, भगवान के शब्दों का, जैसे भी हो प्रचार। और अब तो बड़ा आसान है, आप टेलीग्राम पे भी प्रचार कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे भी प्रचार कर सकते हैं, पर भी प्रचार कर सकते हैं। हो रहा है ना, लोग आ रहे हैं ना, ये भी आ रही है, आ रहे हैं कि नहीं? उनको बोलिए कि प्रभु आइए आइए, जब सेशन में आइए, gita class में। तो उन्होंने कहा कि युधिष्ठिर महाराज आप जाके उनसे ज्ञान ग्रहण करिए, वो जो कहेंगे धर्म सम्मत बात कहेंगे, आप उनकी बात को मान सकते हैं। तो युधिष्ठिर महाराज कहते हैं जी मैं उनकी बात। कृष्ण ये बात पहले से ही चाहते थे कि युधिष्ठिर महाराज पितामह भीष्म और वह उनसे समस्त धर्मों की शिक्षा। तो यह बात युधिष्ठिर महाराज को बहुत, और उन्होंने यह बात मान ली कि कुरुक्षेत्र जाने के लिए तैयार, जहाँ पर पितामह भीष्म सरसैया पर, वानों की सैया पर पड़े हुए थे, मतलब लेटे हुए थे, है ना, जहाँ पर पितामह भीष्म लेटे हुए थे सर। तो यह निश्चित हुआ कि युधिष्ठिर महाराज पितामह भीष्म के पास ज्ञान लेने जाएंगे। राजा थे, समाचार तुरंत वायु वेग से चल गया। तो महाराज युधिष्ठिर तैयार हो गए और उनके साथ उनके भाई, उनके गुरु, उनके द्रौपदी भी थे कुरुक्षेत्र में। यह इतना प्लेटफॉर्म था पितामह भीष्म की स्तुति शुरू करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ से जो है ओरिजिनल शुरू होगा, ठीक है। अभी तक इतना किस प्रकार से शुरुआत हुआ, एक ये भूमिका बांधी जा रही थी। अब जो है, अब धीरे धीरे किस प्रकार से वहाँ गए और किस प्रकार से स्तुति प्रारंभ हुई, उसको हम लोग सुनने का प्रयास करेंगे। ये देखिए, है ना। श्री सूतवाच इति भीत प्रजाद्रोहात् सर्वधर्म विवित्सया ततो विनशनं प्रगाद यत्र देव व्रतोपतत्। भागवत महा प्रथम स्कंद अध्याय 9 प्रथम श्लोक। तो ये अब यह निश्चित हो गया, युधिष्ठिर महाराज पितामह भीष्म के प्रश्न, युधिष्ठिर महाराज पितामह भीष्म से प्रश्न करेंगे और पितामह भीष्म इसका उत्तर। युधिष्ठिर महाराज ज्ञान लेंगे सभी धर्मों की जानने की इच्छा से। विनशनम प्रगाद, यहाँ पे एक शब्द आया है विनशनम प्रगाद। विनशनम प्रगाद मतलब कुरुक्षेत्र भूमि को यहाँ पर विनशनम कहा गया है, ध्यान रखिए। अब विनशनम का अर्थ क्या होता है थोड़ा देखिए तो, विनशनम का अर्थ क्या लिखा गया है यहाँ पर। विनशनम का अर्थ दिया गया है विनाश, है ना, युद्ध स्थल। विनशनम का युद्ध स्थल जहां पर विनाश होता हो जनरली। विनशनम अर्थ मतलब जहां पर विनाश होता, तो विनाश भूमि। तो कुरुक्षेत्र जो है विनाश भूमि, किसके लिए विनाश भूमि है यह कौन बताएगा?
देखिए क्विज बीच बीच में होगा, आप लोग चिंता मत करिए, क्विज में लूँगा तो उसे हम लोग तो चाहते हैं कि आप ना लें। बोलिए विनाश भूमि।
प्रभु जी, अधर्मियों के लिए विनाश की भूमि है।
हाँ यस, धर्मों के अधर्म के लिए वह क्या है? विनाश की भूमि है, है ना। कुरुक्षेत्र अधर्म के लिए विनाश भूमि। वास्तव में यह धर्म क्षेत्र है, धर्म क्षेत्र है, लेकिन आप जानते हैं धर्म क्षेत्र में क्या एक प्रॉब्लम होता है? अन्य क्षेत्रे कृतम पापम तीर्थ क्षेत्र विनश्यति। अन्य क्षेत्र में जो अधर्म किए हैं, जो पाप किए हैं, का विनाश हो जाता है। कहाँ पर? जब हम धर्म क्षेत्र में जाते हैं। तो विनशनम शब्द इसलिए प्रयोग किया गया है क्योंकि यह क्षेत्र पाप का, अधर्म का विनाश, ठीक है। यह क्षेत्र पाप का विनाश, अधर्म का विनाश करता है, अज्ञान का विनाश करता है, अविद्या का विनाश करता है। तो वहां पर गए जहां पर अविद्या का विनाश होता। और उस क्षेत्र में भी कहाँ गए? यत्र देवा व्रतो पतत, जहां पर देवव्रत, मतलब देवव्रत किनका नाम है?
भीष्म पितामह,
देवव्रत किनका नाम है?
भीष्म पितामह का।
भीष्म पितामह का। यत्र देवा व्रतः पतत, मतलब जहां पर भीष्म देव अपतत, मरने के लिए लेटे हुए थे सरशैया पर, वन की सैया। अपतत मतलब यहाँ पे लिखे श्रील प्रभुपाद, मरने के लिए लेटे हुए थे, है ना। तो जहाँ पर देवव्रत जो है हुए थे, वान की सैया पर पड़े हुए थे। युद्ध बंद हो गया था और भीष्म पितामह इसी युद्ध भूमि में अभी भी पड़े थे। अब जानते ही हैं कथा कि अर्जुन ने उन्हें बाण मार, सुई की नोक रखने के ऊपर भी क्या कहते हैं, जगह नहीं थी। और पितामह भीष्म कुल मिलाकर 58 दिनों तक वान की सैया पर लेटे हुए। और जब वह लेटे हुए थे, जब आप जानते हैं कि पितामह भीष्म की आयु क्या थी कुरुक्षेत्र की भूमि में, कौन बता सकता है?
इच्छा मृत्यु का वरदान था प्रभु जी उनको।
आयु मैं पूछ रहा हूँ, मृत्यु का मैं ये बोलता हूँ तो ये सुना करिए, भी मत सुनिए।
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्णा।
बोलिए।
400 साल।
400 साल उनकी, सोचिए 400 साल का अर्जुन जैसे नौजवान को जो है पसीना छुड़वा दिया। आप समझ सकते हैं भीष्म पितामह की क्या मतलब स्थिति होगी, बहुत एकदम क्या कहते हैं, बहुत बलिष्ठ थे। तो कोई भी व्यक्ति ब्रह्मचर्य पालन करता है तो वह बहुत तेजमय।
बहुत तेजमय हो जाता है। लेकिन आज के युग में तो खैर ब्रह्मचर्य के ऊपर शिक्षा ही नहीं दिया जाता। लेकिन ध्यान रखिए, जो भी व्यक्ति ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करता है वह बहुत तेजोमय हो जाता है। उसका शरीर, उसकी बुद्धि, उसका मन सब एकदम कंट्रोल में रहता है और बहुत बलिष्ठ रहता है, बहुत मतलब ताकतवर, एकदम पक्का हो जाता है और कभी टूटेगा ही नहीं, बलिष्ठ हो जाता है, बहुत बलवान हो जाता है। इसलिए ब्रह्मचर्य बहुत जरूरी। तो उस युद्ध भूमि में पितामह भीष्म 58 दिनों तक वानों की सैया पर थे और इतना दीर्घकाल तक वह वहाँ पे लेटे रहे, कष्ट को बर्दाश्त। और उनकी आयु क्या थी उस समय? 400 साल। तो अब एक चीज़ और देखिए आप, जब यहाँ पे युद्ध खत्म हुआ तो युधिष्ठिर महाराज गए गंधारी और इनके पास, क्या नाम है, धृतराष्ट्र के पास। इनको संतावना दिए हैं युधिष्ठिर महाराज खुद अपने हाथों से, हैं, और उनको संतावना देकर युधिष्ठिर महाराज उनको सब संतावना दिए तो उनका शोक दूर हो गया। क्या नाम है इनका, गंधारी और धृतराष्ट्र जी का। और इनका शोक जो है फिर उसके बाद शोक, उस समय इनको शोक नहीं था, लेकिन उसके बाद जब यह बैठे घर में सोचे विचारे तो थोड़ा शोक। तो युधिष्ठिर महाराज जाने के लिए तैयार हुए और बहुत सुंदर उच्च कोटि के घोड़ों के रथ पर जाने लगे। और जब जाने लगे, जाने के लिए तैयार हुए, तो कहते हैं उनके साथ वो अकेले नहीं गए, उनके साथ उनके चार भाई अर्जुन, भीम, नकुल, सहदेव हो लिए, उनके साथ देवी द्रौपदी भी हो साथ हो ली, और साथ ही साथ व्यास, धौम्य इत्यादि ऋषिगण जो भी थे वो भी हो गए, सब लोग चले। ठीक है, सभी लोग जानते थे पितामह भीष्म महाराज युधिष्ठिर प्रश्न कर, पितामह भीष्म निश्चित धर्म के विषय में बहुत सुंदर, सभी लोग वहां पर, ठीक है, क्योंकि पितामह भीष्म कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। द्वादश महाभागवत में पितामह भीष्म एक महाभागवत है। सोचिए, संसार में द्वादश महाभागवत हुए और उन महाभागवतों में एक पितामह भीष्म। सोचिए वह कितने बड़े महाभागवत, और ऐसे महाभागवत के मुख से हम लोग भागवत श्रवण, ज्ञान ग्रहण कर, बहुत अद्भुत। <clears throat> तो आज की क्लास को हम हो चुके हैं। हरे कृष्ण। ग्रंथराज श्री भागवत महान की।
हरे।
कृष्णा, इन्हीं का कोई प्रश्न है आज के? कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं,
हरे कृष्णा प्रभु जी।
बोलिए।
एक जिज्ञासा थी प्रभु जी कि हम लोग का समाज तो पितृ प्रधान देश है, पुत्र को पिता के नाम से जाना जाता है, लेकिन भीष्म पितामह को हमेशा गंगा पुत्र ही कहा जाता है, शांतनु पुत्र कभी नहीं कहा गया है। इसके पीछे क्या है?
देखिए अभी ऐसा चल गया कि भाई पितृ प्रधान देश है, पहले देखिए कुंती पुत्र कहा जाता था, कौशल्यानंदन कहा जाता था, यशोदानंदन कहा जाता था। क्या समझ रहे हैं? अब देख रहे हैं ना, एक बार भी भगवान गीता में अर्जुन को पांडुपुत्र कह के संबोधित किए क्या? नहीं। कौन्तेय, पृथा पुत्र, ये सारी चीजें कह के संबोधित कर रहे हैं।
प्रभु जी हरे कृष्णा।
हाँ,
गीता में प्रभु जी एक भी संबोधन नहीं है जो अर्जुन को भगवान ने पांडु पुत्र कहा है।
यस, कोई नहीं है, है ना। इवन भगवान कृष्ण को भी वसुदेव नंदन कहा गया है, लेकिन नंद नंदन नंदन ब्रजेंद्र नंदन इस प्रकार से कहा गया है। लेकिन जनरली यशोदा नंदन, देवकी नंदन, है ना, इस प्रकार से कहा, यशोमती नंदन ब्रज। देखिए कि माता को ही विशेष जो है सो मान दिया। ठीक है प्रभु,
जी प्रभु जी, हरे कृष्ण
हरे कृष्ण। कल आपने एक प्रश्न किया था, क्या वह आपका डाउट क्लियर था कि नहीं था? बहुत शॉर्ट में मैंने बता दिया। मुझे लगता है कि जो व्यक्ति रेगुलर आ रहा है मैं उसको थोड़ा सा भी बताऊंगा तो क्लियर हो जाएगा। कल मुझे किसी ने बताया कि शायद मैं क्लियर नहीं, मुझे लगा कि आप भी क्लियर हुए कि नहीं हुए, इसलिए मैंने आपसे रिपीट किया। बताइए,
जी। ठीक ठीक है प्रभु जी, हरे कृष्ण
क्लियर थे ना?
जी प्रभु जी।
क्योंकि देखिए जो भक्त रेगुलर आते हैं उनको थोड़ा सा हिंट दे देना काफ़ी होता है, वो बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्शन देने की ज़रूरत नहीं होती। अब जो नए भक्त हैं उनको थोड़ा ज़रूरत होता है, उसको आप समझ सकते हैं। साधारण सा भगवान, जब तक कोई व्यक्ति भगवत धाम नहीं जाता है उसको रिटर्न आना ही पड़ेगा, ध्यान रखिए। जन्म कर्म चमेत दिव्यम यो वेति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्मम नेति मामेति सो अर्जुन। जब वह मुझे प्राप्त कर लेता है तो वह रिटर्न नहीं आता है। लेकिन कोई यमलोक जाता है, ध्यान रखिए वो क्या करता है, वो हमारे पापों को नष्ट करने का कार्य करता है। कर्म बंधन हमारा जो है, कर्म फल जो है, उसको हटाने का कार्य नहीं करता है। ठीक है, जब वहाँ से क्या किया, जो गंदे गंदे कार्य किए उससे आपको प्योरीफाई कर दिया, आप वहाँ से बाहर निकल गए, भगवान जो फिर आपके जो भगवान ने देखा जो इसके कर्म फल है उसके अनुसार से फिर आपको क्या करते हैं, पृथ्वी पर भेजते हैं। ठीक है, क्लियर है?
हरे कृष्णा प्रभु जी, हमने यही सोचा कि भक्तों को क्या सोचना है, भक्त को तो नरक जाना ही नहीं है, उनकी तो भक्ति पूरी हो जाएगी तो गोलोक जाएंगे, या नहीं तो फिर मानव जन्म मिलेगा, तो फिर नरक का चिंता हम लोग को क्यों करना है।
वेरी नाइस। मानव धर्म क्या, उसके पहले भी, उससे पहले तो स्वर्ग लोक मिलेगा। स्वर्ग में पता नहीं, एक चीज़ तो फिक्स है कि आप लोग कोई ना कोई अधिकारी तो जरूर बनने वाले हैं, ऑफिसर तो जरूर बन जाएंगे, है ना। तो ध्यान रखिएगा, अगर ऑफिसर बन जाएंगे तो हमारे कुछ भक्त लोग जाएंगे तो थोड़ा, है ना, बाद वाले लोग गए तो थोड़ा उनको स्पेशल सुविधा दीजिएगा। <laughs> और एक बात और, अगर वैकुंठ चले गए, कोई पार्षद बन गए ना, ध्यान रखिएगा कि हमारे ग्रुप में इतने लोग थे, मैं व्यवस्था करता हूँ, कृष्ण को कहता हूँ इन लोगों ने बहुत मेहनत किया, थोड़ी सी दुख हो गई है, थोड़ा पैरवी कर देना और हम सभी को लेके चले जाए। कोई व्यक्ति अगर पहले पहुंच गए, ठीक है, समझ गए ना,
इतना तो डेफिनेटली प्रभु जी, जो लोग क्लास में है वो नरक तो नहीं जाएंगे, जो जप कर रहे हैं वो तो नरक नहीं जाएंगे, ये तो डेफिनेटली, ये नरक का क्यों नहीं है।
नहीं जाएंगे तो फिर नहीं, मेरे कहने का तात्पर्य है, अगर कोई अगर मतलब जो सबसे पहले भगवत धाम पहुंच गए वह थोड़ा पैर भी करिएगा भगवान के। अपने ग्रुप में इतने लोग थे, 40 लोग, 8 लोग, 100 लोग जो आते थे, अभी तो बढ़ ही रहा है, धीरे धीरे और एक्सपेंड होगा। पहले व्यक्ति भगवान के पास पहुंच जाइएगा ना, थोड़ा सा पैर भी लगा प्रभु जी, क्योंकि अब जब कोई व्यक्ति पहुंच जाएगा तो भगवान का नित्य पार्षद हो जाएगा ना, भगवान का सेवक हो जाएगा। भगवान तो उसके साथ एकदम पर्सनल व्यक्तिगत रूप से आदान प्रदान करेंगे। थोड़ा उस समय कह सकते हैं कि थोड़ा मतलब देखिए, समीक्षा माता जी रेगुलर जब क्लास में नहीं आती हैं तो थोड़ा उनको भी ले लीजिए प्रभु। क्लास तो आती थी ना, जपा सेशन में नहीं आती थी, क्लास में तो आती थी, ले लीजिए, है ना। आप <laughs> इस प्रकार से कह सकते हैं। मैं सिर्फ समीक्षा माता जी का उदाहरण दे रहा हूँ, और अन्य भक्तों के विषय में भी थोड़ा पैर भी लगा सकते हैं, थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है, ओके। प्रभु जी भी देखिए वो भी करते थे, लेकिन बहुत सुंदर तरीके से भक्ति के ऊपर भी। तो इस प्रकार करके थोड़ा दया का पात्र हम लोगों को समझ कर जो व्यक्ति पहुंच जाए थोड़ा ध्यान रखिए, ओके। हरे कृष्णा, ठीक है,
हरे कृष्णा प्रभु जी, हरे कृष्ण,
हरे कृष्णा। आज के क्लास को विराम दिया जाए।
धन्यवाद।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
दंडवत, हरि बोल।
हरि बोल।
जय श्री श्री राधा माधव की जय।